Hi guys, welcome to Be Banker. स्वागत है आपका आज के क्लास में। आज के वीडियो में मैं हूं Preeti Mam और आज मैं लेकर के आ गई हूं आपके लिए एक और नई जबरदस्त वाली क्लास। क्या होने वाली है आज की क्लास, चलिए जल्दी से जान लेते हैं। आज सीखने वाले हैं अंग्रेजी बोलने के लिए सबसे उपयोगी शब्द। जी हाँ, ये वो उपयोगी शब्द हैं जिनके बिना अंग्रेजी आप नहीं बोल सकते। जी हाँ, इनके बिना अंग्रेजी मुंह से निकलेगी ही नहीं। इनका इस्तेमाल आपको तो करना ही पड़ेगा अगर आप अंग्रेजी वाकई बोलना चाहते हैं तो। चलिए जान लेते हैं कौन से हैं वो शब्द, उनका इस्तेमाल, उनका उच्चारण और उनका इस्तेमाल कैसे करें, कब कहाँ कैसे करेंगे, ये भी जान लेंगे। क्लियर? तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। उसके पहले अगर चैनल पर नए हैं, पहली बार इस क्लास को देख रहे हैं, तो जल्दी से कर लीजिए चैनल को सब्सक्राइब। सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकॉन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा, ताकि जब भी हमारी कोई नई क्लास आए सबसे पहले आपको पता लग जाए। आप सीधे सीधे हमसे जुड़ सकते हैं इस व्हाट्सएप नंबर के जरिए। हमारी बुक्स, हमारी ई बुक्स, हमारी पेड कोर्सेज के बारे में जानने के लिए, साथ ही साथ ये वाली क्लास, इसके जैसे ढेरों क्लास डायरेक्टली अपने मोबाइल तक पाने के लिए आप कर सकते हैं हमें किसी भी सोशल मीडिया साइट्स पर फॉलो। तो चलिए शुरू करें आज की क्लास और जान लेते हैं कौन से हैं वो शब्द। सबसे पहला जो शब्द है वो है and, A N D, and. पढ़ते हैं इसको क्या? एंड पढ़ते हैं। मतलब क्या होता है? मतलब होता है और या तथा। मतलब क्या होता है? और या तथा। भाई बताइए, एंड का इस्तेमाल तो हम लोग यहाँ वहां कहीं भी करते ही रहते हैं, है ना? तो एंड के बिना अंग्रेजी बोल सकते हैं क्या? बिल्कुल नहीं बोल सकते हैं। जानना तो जरूरी है एंड, है ना? तो चलिए जान लेते हैं इस्तेमाल कैसे करेंगे। तो भाई बुक एंड पेपर, दो चीजों को जोड़ने के लिए एंड का इस्तेमाल करते हैं। बुक एंड पेपर, किताब और कागज, बुक एंड पेपर। क्लियर है? बढ़ते हैं आगे। इज, आई एस, इज मतलब क्या होता है? मतलब होता है है, मतलब होता है है। तो जिस भी वाक्य में आपको इस्तेमाल करना हो है, उस वाक्य में आप इस्तेमाल कर सकते हैं इज का। कैसे करेंगे इस्तेमाल देखिए। ही इज अ टीचर, वह एक शिक्षक है। ही इज अ टीचर, वह एक शिक्षक है। बढ़ते हैं आगे। वॉज, डब्ल्यू ए एस, पढ़ते हैं इसको वॉज। मतलब क्या होता है? मतलब होता है था, थे, थी। कैसा मतलब है भाई? ऐसा ही मतलब होता है। यानी कि किसी भी वाक्य के अंत में अगर आपको दिख जाए था, थे, थी, तो उस वाक्य में वॉज का इस्तेमाल होगा। कैसे इस्तेमाल देखिए। आई वॉज रनिंग, मैं दौड़ रहा था। आई वॉज रनिंग, मैं दौड़ रहा था। बढ़ते हैं आगे। बट, लेकिन। बट का मतलब क्या होता है? बट का मतलब होता है लेकिन। इस्तेमाल देखिए। बट ही विल गो, लेकिन वह जाएगा। बट ही विल गो, लेकिन वह जाएगा। इफ, आई एफ, इफ मतलब क्या होता है? मतलब होता है अगर, मतलब होता है अगर। कैसे करेंगे इस्तेमाल? इफ ही कॉल्स, अगर वह बुलाता है। इफ ही कॉल्स, अगर वह बुलाता है। मुझे बोलना अगर वह बुलाता है।
If he calls. बढ़ते हैं आगे, अगला है और, ओ आर और। मतलब क्या होता है? मतलब होता है या। ये भी दो चीजों के बीच में इस्तेमाल होता है, लेकिन जब आपको दो ऑप्शंस दिए जाते हैं, दो ऑप्शंस में से किसी एक को चुनना होता है, ऑप्शंस में और का इस्तेमाल करते हैं। क्लियर? चलिए कैसे इस्तेमाल करेंगे देखिए, बुक और पेन, किताब और या कलम, बुक और पेन, किताब या कलम। बढ़ते हैं आगे, अगला शब्द है टू, टी ओ टू, मतलब क्या होता है? मतलब होता है से, मतलब होता है से। इस्तेमाल देखिए, मंडे टू फ्राइडे, सोमवार से शुक्रवार, मंडे टू फ्राइडे, सोमवार से शुक्रवार। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं, इन, आई एन, इन मतलब क्या होता है? मतलब होता है में। कैसे इस्तेमाल करेंगे? इट इज इन बैग, यह बैग में है। इट इज इन बैग, यह बैग में है। It is in bag. Clear है? बढ़ते हैं आगे, इनटू, इनटू का मतलब क्या होता है? इनटू का मतलब होता है के अंदर। इनटू का मतलब होता है के अंदर। इस्तेमाल देखिए, he came into the room, वह कमरे के अंदर आया। He came into the room, वह कमरे के अंदर आया। क्लियर है? बढ़ते हैं आगे, ऑन। ऑन का मतलब क्या होता है? ऑन का मतलब होता है पर। ऑन का मतलब क्या होता है? पर। ये किसी चीज के ऊपर सरफेस को टच करते हुए जब काम हो तब बात होती है ऐसी। कैसे इस्तेमाल करेंगे देखिए, ऑन द टेबल, मेज पर। ऑन द टेबल, मेज पर। बढ़ते हैं आगे, बाय। बाय मतलब बी वाई, पढ़ते हैं इसको बाय, मतलब क्या होता है? मतलब होता है द्वारा। मतलब क्या होता है? मतलब होता है द्वारा। इस्तेमाल देखिए, गो बाय बस, बस द्वारा जाओ। गो बाय बस, बस द्वारा जाओ। गो बाय बस। बढ़ते हैं आगे, सो, एस ओ सो, मतलब क्या होता है? मतलब होता है इसलिए। जब भी आपको किसी वाक्य में इस्तेमाल करना हो इसलिए, तो आप क्या इस्तेमाल करेंगे? सो। इस्तेमाल देखिए, सो आई कॉल्ड, इसलिए मैंने बुलाया। मुझे काम था, सो आई कॉल्ड, मुझे काम था इसलिए मैंने बुलाया। सो आई कॉल्ड। क्लियर है? बढ़ते हैं आगे, फ्रॉम। फ्रॉम का मतलब होता है से। फ्रॉम का क्या मतलब होता है? से। इस्तेमाल देखिए, आई एम फ्रॉम जालंधर, मैं जालंधर से हूं। आई एम फ्रॉम जालंधर, मैं जालंधर से हूं। बढ़ते हैं आगे, फॉर। फॉर का मतलब क्या होता है? फॉर का मतलब होता है लिए या के लिए। फॉर का मतलब होता है लिए या के लिए। इस्तेमाल देखिए, दिस इज फॉर यू, ये तुम्हारे लिए है।
This is for you, ये तुम्हारे लिए है। This is for you. बढ़ते हैं आगे, ओवर यानी कि सर के ऊपर या ऊपर, दोनों ही होता है। ओवर जब हम लोग, ओवर हम लोग कब इस्तेमाल करते हैं? ओवर हम लोग तब इस्तेमाल करते हैं जब हमें ऊपर की कोई चीज दिखानी हो लेकिन वो हमारे सर से ऊपर हो, मतलब टच नहीं करता हुआ हो, तब ओवर का इस्तेमाल करते हैं। कैसे देखिए, fan is over the head, पंखा सर के ऊपर है। भाई पंखा सर के ऊपर ही होता है, लेकिन क्या पंखा सर को टच करता है क्या? नहीं करता है ना, तो दैट इज वाई हमने यहाँ पे ओवर का इस्तेमाल कर दिया है। तो fan is over the head. बढ़ते हैं आगे, एट यानी कि पर। एट का मतलब क्या होता है? एट का मतलब होता है पर। इस्तेमाल देखिए, ही इज एट होम, वह घर पर है। ही इज एट होम, वह घर पर है। He is at home. Clear है? बढ़ते हैं आगे, when, W H E N, when. इस्तेमाल देखिए व्हेन का। व्हेन का मतलब क्या होता है पहले जान लीजिए। व्हेन का मतलब होता है कब। व्हेन का मतलब क्या होता है? कब। इस्तेमाल देखिए, व्हेन इज ही कमिंग, वह कब आ रहा है। व्हेन इज ही कमिंग, वह कब आ रहा है। व्हेन इज ही कमिंग. बढ़ते हैं आगे, while, W H I L E, while मतलब क्या होता है? जबकि, जब, जब तक, कुछ समय या कुछ देर के लिए। जी हाँ, इतना सारा इस्तेमाल होता है वाइल का। वाइल के लिए अलग से क्लास करा रखी है, अगर नहीं देखी है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, जरूर जाकर के देखिए। वाइल का देख रहे हैं ना कितना सारा शब्द के जगह पे इस्तेमाल होता है। तो चलिए इस्तेमाल देख लेते हैं। वेट फॉर अ वाइल, थोड़ी देर इंतजार करो। वेट फॉर अ वाइल, थोड़ी देर इंतजार करो या कुछ देर इंतजार करो। क्लियर है? बढ़ते हैं आगे, still, S T I double L, still मतलब फिर भी या अभी भी, फिर भी या अभी भी। इस्तेमाल देखिए, इट इज स्टिल रेनिंग, अभी भी बारिश हो रही है। इट इज स्टिल रेनिंग, अभी भी बारिश हो रही है। इट इज स्टिल रेनिंग. बढ़ते हैं आगे, इवन यानी कि यहाँ तक कि, इवन यानी कि यहाँ तक कि। इस्तेमाल देखिए, he did not even call me, यहाँ तक कि उसने मुझे फोन भी नहीं किया। He did not even call me, यहाँ तक कि उसने मुझे फोन भी नहीं किया। बात करते हैं ना हम लोग ऐसे कि अरे यार उसने शादी कर ली, यहाँ तक कि उसने मुझे फोन भी नहीं किया। He did not even call me. Clear है? बढ़ते हैं आगे, अंडर। अंडर मतलब क्या होता है? अंडर मतलब होता है नीचे। इस्तेमाल देखिए, the mouse is under the table, चूहा टेबल के नीचे है। The mouse is under the table, चूहा टेबल के नीचे है। बढ़ते हैं आगे, एज येट यानी कि अभी तक। एज येट मतलब अभी तक। बढ़ते हैं आगे, इस्तेमाल देख लेते हैं। I have eaten nothing as yet, मैंने अभी तक कुछ नहीं खाया है। I have eaten eaten nothing as yet, मैंने अभी तक कुछ नहीं खाया है।
I have eaten nothing as yet. Clear है? बढ़ते हैं आगे। बिसाइड यानी कि बगल में या पास। बिसाइड मतलब बगल में या पास। इस्तेमाल कैसे करेंगे देखिए। Can I sit beside you, क्या मैं आपके पास बैठ सकता हूँ? Can I sit beside you, क्या मैं आपके पास बैठ सकता हूँ? Can I sit beside you. बढ़ते हैं आगे। नेवर यानी कि कभी नहीं। नेवर मतलब कभी नहीं। इस्तेमाल देखिए। I am never free on Sundays, मैं रविवार को कभी भी फ्री नहीं हूँ या फ्री नहीं होता हूँ। I am never free on Sundays, मैं रविवार को कभी भी फ्री नहीं हूँ या नहीं होता हूँ। I am never free on Sundays. Clear है? बढ़ते हैं आगे। ऑलवेज यानी कि हमेशा। ऑलवेज का मतलब क्या होता है? A L W A Y S. पढ़ते हैं इसको ऑलवेज मतलब क्या होता है? मतलब होता है हमेशा। इस्तेमाल देखिए। Always do good to others, हमेशा दूसरों का भला करे। जी हाँ, हमें हमेशा दूसरों का भला करना चाहिए। Always do good to others. Clear है? बढ़ते हैं आगे। फ्रीक्वेंटली, फ्रीक्वेंटली यानी कि बार बार। फ्रीक्वेंटली मतलब बार बार। इस्तेमाल देखिए कैसे करेंगे। आई फ्रीक्वेंटली गो देयर, मैं बार बार वहां जाता हूं। I frequently go there. आपको कोई रेस्टोरेंट अगर मान लीजिए बेहद पसंद है और कोई आपसे पूछ रहा है कि आप बार बार वहां जाते भी हैं, कोई आपसे पूछ रहा है कि भाई बताओ कोई अच्छे से रेस्टोरेंट का नाम बताओ, तो आप क्या बोलेंगे कि हाँ भाई ये वाले रेस्टोरेंट में चले जाओ, आई फ्रीक्वेंटली गो देयर, मैं बार बार वहां जाता हूँ। क्लियर है? बढ़ते हैं आगे। ऑफन यानी कि अक्सर। ऑफन मतलब अक्सर। इस्तेमाल देखिए। I often visit Delhi for work, मैं अक्सर काम के सिलसिले में दिल्ली आता रहता हूँ। I often visit Delhi for work, मैं अक्सर काम के सिलसिले में दिल्ली आता रहता हूँ। I often visit Delhi for work. Clear? बढ़ते हैं आगे। Among, A M O N G, पढ़ते हैं इसको अमंग मतलब क्या होता है? बीच में, के बीच में या आपस में। मतलब होता है बीच में, के बीच में या आपस में। इस्तेमाल देख लीजिए। Divide this among yourselves, इसे आपस में बांट ले, इसे आपस में बांट ले। क्लियर है? मतलब कोई भी चीज है, मान लीजिए टीचर ने आपको कहा कि चिल्ड्रंस डे है, ये टॉफी को डिवाइड अमंग योरसेल्फ, यानी कि क्या बोलना चाह रही है टीचर कि ये जो चॉकलेट है इसको आपस में बांट लें। क्लियर है? बढ़ते हैं आगे। ऑल दो यानी कि हालांकि, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट शब्द है, बहुत ज्यादा इस्तेमाल होगा, इसको तो बिल्कुल याद कर ही लीजिए मतलब के साथ और इस्तेमाल के साथ। मतलब पहले बता दूं, मतलब होता है हालांकि।
मतलब क्या होता है? मतलब होता है हालांकि। इस्तेमाल देखिए, Although I am new here I know some of the places. हालांकि मैं यहाँ नया नया हूँ, मुझे कुछ स्थानों के बारे में पता है। मतलब मान मान के चलिए आप कहीं पे गए हैं घूमने के लिए, आप वहाँ पे नए हैं, लेकिन आपने किसी से सुन रखा है उस जगह के कुछ जगहों के बारे में, तो आप क्या बोलते हैं? हाँ यहाँ पे नया हूँ लेकिन कुछ कुछ जगह जानता हूँ। Although I am new here I know some of the places. हालांकि मैं यहाँ नया हूँ, मुझे कुछ स्थानों के बारे में पता है। क्लियर? बढ़ते हैं आगे। अगेन, अगेन का मतलब क्या होता है? अगेन का मतलब होता है फिर। अगेन का मतलब होता है फिर। इस्तेमाल देखें, कम अगेन, फिर से आना। बिल्कुल, कम अगेन, फिर से आना। तो अगली क्लास में तो आपने फिर से आना ही है, तो बिल्कुल come again. Clear? So yes guys, ये थी आज की क्लास। क्लास कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं। क्लास पसंद आई है तो बिल्कुल इसको लाइक कर दीजिए तुरंत। क्लास तो बड़ी इंपॉर्टेंट है, इसके तो नोट्स आपके दिमाग में ही बन जाने चाहिए। बिल्कुल दिमाग में नोट्स बन जाएंगे तभी तो अंग्रेजी जबान से बाहर निकलेगी। तो बन गए ना नोट्स दिमाग में, नहीं बने क्या? फिर दोबारा क्लास को देख लीजिए। क्लास तो पसंद आई होगी तो डेफिनेटली लाइक कर दीजिए। लाइक कर दिया है तो अब शेयर कर दीजिए, क्योंकि ये क्लास बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है और आपके जो भी मित्रगण इसको देख करके अंग्रेजी सीखना चाहते हैं या जो भी अंग्रेजी सीखना चाहते हैं उनके लिए ये क्लास जो है बड़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो डेफिनेटली अब आपका भी फ़र्ज़ बनता है उन तक ये क्लास को पहुंचाने का। तो चलिए चलिए अपना फ़र्ज़ निभाइए और क्लास को उन तक पहुंचाइए। इसके साथ ही अगर अभी तक नहीं किया है चैनल को सब्सक्राइब और इतनी अच्छी क्लास के बाद भी नहीं किया है सब्सक्राइब, तो अभी भी मौका है, जल्दी से कर लीजिए सब्सक्राइब। सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकॉन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा, ताकि जब भी कोई ऐसी नई इंटरेस्टिंग क्लास आए सबसे पहले आपको पता लग जाए। तो डेफिनेटली इसके साथ ही आप सबके लिए है गुड न्यूज़, जो कि ये है कि आप सभी के ही रिक्वेस्ट पे बहुत जल्दी ही लॉन्च करने जा रही हूँ तीन तीन किताबें। एक किताब होने वाली है हेल्पिंग वर्ब्स के ऊपर। जी हाँ, हेल्पिंग वर्ब के बिना अंग्रेजी नहीं बोल सकते। एक होने वाली है डीएलएस यानी कि डेली लाइफ सेंटेंसेस, हमारी आपकी फेवरेट रोजाना प्रयोग होने वाले वाक्यों के ऊपर। भाई क्यों पढ़ते हैं रोजाना प्रयोग होने वाले वाक्य? क्योंकि अंग्रेजी बोलना है ना, अंग्रेजी की प्रैक्टिस भी तो करनी है। तो डीएलएस जो है वही काम करता है, आपकी अंग्रेजी को सुपर फ्लुएंट सुपर स्ट्रॉन्ग कर देता है। इसके साथ ही डीएलडब्ल्यू यानी कि डेली लाइफ वर्ड्स के ऊपर भी एक किताब आने वाली है। डेली लाइफ वर्ड्स कितने इंपॉर्टेंट है, वर्ड्स के बिना अंग्रेजी बोल सकते हैं? बिल्कुल नहीं बोल सकते। तो रोजाना प्रयोग होने वाले शब्दों के ऊपर भी एक किताब बहुत जल्दी लाने जा रही हूँ। तो तीनों किताबों में से आपकी फेवरेट वाली कौन सी है कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं। इसके साथ ही ये है हमारा फ्री स्पोकन इंग्लिश का कोर्स। जी हाँ, नाम क्या है? साढ़े छः घंटे में अंग्रेजी बोलें। मिलेगा कैसे आपको फ्री कोर्स है? चलिए पहले कुछ बता दूं कोर्स के बारे में।
कोर्स का नाम है साढ़े छः घंटे में अंग्रेजी बोले। ये बिल्कुल फ्री कोर्स है जिसमें आपको मिल जाती है सिक्सटी प्लस वीडियो लेक्चर्स, यानी कि सिक्सटी प्लस क्लासेस जो कि क्लास वाइज है, class one, class two, class three, class four, ऐसे करते करते आपको टोटल सिक्सटी प्लस क्लासेस मिलती हैं। इसमें हर क्लास में मिलता है आपको होमवर्क, जी हाँ, जिसको करना है आपको प्रैक्टिस, साथ ही साथ आपको मिल सकती है इसी पर बेस्ड ई बुक की फ्री सैंपल भी। अब भाई ये चीजें कैसे मिलेंगी? इस नंबर पर करना है आपको व्हाट्सएप और लिख के भेजना है मुझे साढ़े छः घंटे वाली कोर्स और उसका सैंपल ई बुक चाहिए, तो ये दोनों ही चीज़ें हमारी टीम द्वारा आपको भेज दी जाएगी। क्लियर? तो उम्मीद है आपको समझ आ गया होगा। और ये कंप्लीट पैकेज वाला कोर्स है, इसको देख करके काफ़ी बच्चों ने अंग्रेजी सीख रखी है। अब आपकी बारी है, मंगवा लीजिए इस कोर्स को अभी अपने लिए। इसके साथ ही अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं हमारे premium WhatsApp spoken English course में, तो इसकी इंक्वायरी आप इस नंबर पर कर सकते हैं। भाई इंक्वायरी किस बात की करनी है? इंक्वायरी इस बात की करनी है कि कितने दिनों का कोर्स है, कैसा रूटीन है, आपको होमवर्क कैसे मिलेगा, होमवर्क चेक कैसे होगा, और अगर आपको डाउट आ गया तो ये कैसे पूछेंगे, ये सारी इंक्वायरीज आप इस नंबर पर कर सकते हैं। साथ ही ये ज़रूर पूछ लीजिएगा कि इसकी अगली बैच कब शुरू हो रही है। और ये है बेसिक इंग्लिश ग्रामर कोर्स, जी हाँ, ग्रामर की बेसिक वाली कोर्स, जी हाँ, वही कोर्स जिसको आप ढूंढ रहे थे, वही वाली कोर्स जिसमें ज़ीरो से सिखाया जाता है। जी हाँ, बिल्कुल वही कोर्स है। तो इसमें ज़ीरो से आपको ग्रामर सिखाया जाता है और आपको कर दिया जाता है एडवांस ग्रामर के लिए पूरी तरीके से तैयार। जल्दी से इस नंबर पर इंक्वायरी करिए, पता कर लीजिए इसकी अगली बैच कब शुरू हो रही है। ये है basic English grammar for kids, यानी कि छोटे बच्चों के लिए ग्रामर की कोर्स। अब भाई बच्चों को ग्रामर सिखाना बच्चों का खेल नहीं होता, लेकिन अभी आसान है क्योंकि आपके लिए बी बैंकर लेकर के आया है psychologically designed basic English grammar for kids, जिसमें बच्चों को खेल खेल में ग्रामर सिखा दिया जाता है। उन्हें बोरियत नहीं होती तो ज़्यादा देर पढ़ाई हो पाती है, अब पढ़ाई हो पाएगी तब तो ग्रामर के कॉन्सेप्ट्स क्लियर होने ही होने हैं। तो जल्दी से इस नंबर पर इंक्वायरी करिए, पता कर लीजिए इसकी अगली बैच कब शुरू हो रही है। ये है basic English grammar and writing for school. जी हाँ, आप किसी भी स्कूल में पढ़ते हो, आप किसी भी क्लास में पढ़ते हो, आप किसी भी बोर्ड के स्टूडेंट हो, ये कोर्स बिल्कुल आपके लिए है। इसमें मिलती है आपको राइटिंग सेक्शन, यानी कि debate writing, essay writing, letter writing, notice writing and what not, जो भी आपकी इंग्लिश राइटिंग के सिलेबस है वो सब, साथ ही आपकी ग्रामर की जो भी सिलेबस है वो सब। जी हाँ, ये दोनों ही चीजें करने के बाद फिर कैसे नहीं आएगा नंबर ग्रामर और राइटिंग में। तो जल्दी से इस नंबर पर इंक्वायरी करिए, पता कर लीजिए इसकी अगली बैच कब शुरू हो रही है। और यह है प्रीमियम कॉम्पिटिटिव इंग्लिश कोर्स, यानी कि अगर आप ऐसे किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जिसमें अंग्रेजी पूछी जाती है तो भाई ये कोर्स बिल्कुल आपके लिए है। चाहे हो आपकी आरसी यानी कि रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, चाहे हो वोकैबुलरी यानी कि वर्ड्स, चाहे हो ग्रामर बेसिक एडवांस दोनों, चाहे वो आपके क्वेश्चंस बेसिक एडवांस दोनों, ये सारी चीज़ें इसमें आपको कराई जाती हैं। जल्दी से इंक्वायरी कर लीजिए इस नंबर पर कि इसकी अगली बैच कब शुरू हो रही है। इंक्वायरी करते वक्त बस ध्यान रखें, कोर्स का नाम लिख करके इंक्वायरी भेजें ताकि हमारे प्रतिनिधि आप तक सही समय पर सही जानकारी पहुंचा पाएँ। जानकारी मिलने में लगभग बारह से अड़तालीस घंटों का वक्त लग जाता है, तो कृपया प्रतीक्षा करें और अगर मैसेज कर दिया है तो निश्चिंत हो जाएं, आपको रिप्लाई जरूर जरूर मिलेगा। Clear? So yes guys, that's it for today. Thank you so much for watching. Be with Be Banker, empowering lives through knowledge. Thank you so much for watching. Stay tuned to Be Banker.